नमस्कार साथियों, आप सभी लोगों का स्वागत है। ctet परीक्षा का रिजल्ट जारी हो चुका है साथियों, और आप सबों ने अपना रिजल्ट भी देख लिया होगा। और इस बार जो भी ctet पास किए हैं उनको बहुत बहुत बधाई हो, और जो कुछ नंबर से छूट गए हैं उनको मैं कहना चाहूँगा कि नेक्स्ट टाइम ट्राई करें। ऐसे में साथियों, ctet परीक्षा का रिजल्ट जारी हो चुका है। खास करके बिहार के अभ्यर्थियों को के दृष्टिकोण से देखें तो सातवें चरण की बहाली आने वाली है, और अभ्यर्थी इंतजार में है कि आखिर बिहार में कितने अभ्यर्थियों ने ctet पास किया। तो साथियों, फिलहाल अभी इस वीडियो में हम लोग पूरे भारत में आखिर कितने ctet पास किए हैं उस पर चर्चा करेंगे। बिहार के संदर्भ में कुछ डाटा हमारे पास आया हुआ है, उसमें क्या सत्यता है इसका तो मैं अभी पुष्टि नहीं करूंगा, लेकिन फिलहाल भारत के संदर्भ में यानी पूरे भारतवर्ष के संदर्भ में कितना ctet पास हुआ है अभ्यर्थी उसको हम लोग देख लेते हैं। साथियों, ctet पास कुल अभ्यर्थी पूरे भारतवर्ष की बात करें तो पेपर वन में जो है रजिस्टर्ड जो फॉर्म निकला था उसके लिए रजिस्ट्रेशन कराए थे सत्रह लाख चार हजार दो सौ बेरासी अभ्यर्थी। रजिस्ट्रेशन कराने के बाद जो अपियरिंग छात्र हुए थे इसमें एग्जाम में जो अपियर हुए थे चौदह लाख बाईस हजार नौ सौ उनसठ। और इसमें जो पेपर वन में पास हुए हैं, यानी कि आप समझे पेपर वन में रजिस्टर्ड हुए हैं कितना, सत्रह लाख चार हजार दो सौ बेरासी। इसके बाद अपियर हुए एग्जाम में कितना, चौदह लाख बाईस हजार नौ सौ उनसठ। और इसमें पास कितने हुए हैं, पांच लाख उनासी हजार आठ सौ चौवालीस, यानी कि पौने छह लाख के समथिंग में। तो लगभग अगर देखेंगे तो अपियरिंग छात्र का 40 परसेंट, यानी जितने अभ्यर्थी अपियर हुए थे पेपर वन में उसका 40 परसेंट अभ्यर्थी ने इस बार पास किया है ctet एग्जाम को। अच्छा रिजल्ट आया है। दूसरे पेपर टू की बात करें साथियों तो पेपर टू में पंद्रह लाख उनचालीस हजार चार सौ चौसठ अभ्यर्थियों ने रजिस्ट्रेशन कराया था और बारह लाख छिहत्तर हजार इकहत्तर अभ्यर्थी अपियर हुए थे एग्जाम में, और इसमें से पास हुए हैं पेपर टू में तीन लाख छिहत्तर हजार पच्चीस अभ्यर्थी। यानी कि आप समझें सीधा तौर पर इस बार ctet एग्जाम में पूरे भारत में पेपर वन में पांच लाख उनासी हजार आठ सौ चौवालीस अभ्यर्थी ने पास किया, पेपर टू में तीन लाख छिहत्तर हजार पच्चीस अभ्यर्थी ने पास किया। तो साथियों, यह आंकड़ा आपको मिल गया होगा। साथियों, इस बार ctet पास करने वाले अभ्यर्थियों की संख्या इसलिए ज्यादा है कि इस बार ctet परीक्षा में उसको भी मौका दिया गया था जो जस्ट डीएलएड बीएड में एडमिशन लिए है। यानी कि जैसे ही आपका एडमिशन हो गया, पहले क्या होता था, कम से कम अभ्यर्थी एक साल पास करते थे तो दूसरे ईयर में भरते थे या दो ईयर पास करने के बाद भरते थे, तो अभ्यर्थी की संख्या कम होती थी। और इस बार अभ्यर्थी की संख्या ज़्यादा है और अपेयरिंग वगैरह भी बहुत सारा अभ्यर्थी है, फर्स्ट ईयर का है तो वो सब अभ्यर्थी दिया है, करंट ईयर का स्टूडेंट सब है तो उनका रिजल्ट ज़्यादा आया है। तो अब बिहार के दृष्टिकोण से देखें साथियों कि बिहार के दृष्टिकोण से जो अभी मैंने वेबसाइट के माध्यम से देखा है, हालांकि कल क्लियर हो पाएगा कि आखिर कितना है। कुछ वेबसाइट का मानना है कि चालीस हजार अभ्यर्थी ने पास किया है, ये तो डाटा हमें नहीं लगता है सही होगा। कुछ वेबसाइट का कहना है साठ हजार अभ्यर्थियों ने बिहार में ctet पास किया है, कुछ का अस्सी हजार का कहना है। लेकिन फिलहाल कल पेपर के माध्यम से क्लियर होगा, क्योंकि वेबसाइट को उतनी हम प्रामाणिकता नहीं दे सकते हैं, क्योंकि प्रिंट मीडिया जानते हैं आजकल कुछ भी लिख देता है। लेकिन फिलहाल जो ctet पूरे भारतवर्ष का जो डाटा हमारे पास आया हुआ था उसको मैंने आपको दिखाया, और बिहार में कितने पास हुए हैं ये कल तक पता चलेगा। धन्यवाद।